हाई देखो सीबी एफस टीट्वेंटी लीग फिर हम लोग कवर करेंगा आज रात को और मैं पहले बता दू वाई एमिरेट्स डीट्वेंटी मैं नहीं कवर कर रहा है बिल्कुल पागल बनारा का यार लास्ट मिनट पे प्लेयर एक दो नहीं चेंज करते तीन चेंज कर दे रहे हैं अब यतनी हर्बर मैं मैं टीम बनाओ अपने 20-20 टीम एडिट करूं या आपको दूं तो इसलिए इसको रह सेवन डिस्ट्रिक्स बर्सेस एल पी तो इसमें हम लोग समझेंगे कि अगर हम लोग ग्रेंड लीग बनाए या स्मॉल लीग बनाए कौन-कौन से इसे प्लेयर हैं जो बिल्कुल हमारे टीम में होने ही चाहिए तो आज़ाओ और हाँ सबसे जरूरी बात कीपर सेक्षन में सुल्तान को फिक्स कर देना इन्हें चुने के जरूबत नहीं है एक हलिक खेलेंगे नहीं और इसे वह उत्मा कुछ खास नहीं है अब आजाओ सिधा बॉलिंग सेक्षन में जहां की सबसे जरूरी प्लेयर्स हैं डबलू अकरम जडिकवाल यह दोनों फिक्स हैं और कोई र की लेके जाते हैं एक से जादा नहीं लेते हैं जतने विए टोर्नामेंट खेले इन्होंने दो मैंच ही खेले हैं लेकिन दोनों में एक एक विक्ट लियें तो रिस्की है ठीक है इसे एक कैप्टान बना लेना आप अगर ग्रेंडली की टिम बना रहे हैं तो मशीह उर्रहम पूरे उभर कराए लेकिन कुछ किये नहीं पिछले मैच में लेकिन उससे पहले अच्छा करके आ रहे हैं तो टीम में होने चाहिए जे सामसुदिन मैटिंग ओडर अच्छी है मतलब उपर उतरते हैं फर्स शकेंड थर्ड में आही जाते हैं ठीक है और बॉलिंग भी अपना कड़ाते हैं लेकिन कल की मैच में इन्हें बॉलिंग नहीं मिला पता नहीं क्यों नहीं मिला लेकिन चलो देखते हैं अब एच एहमद खान एक अच अबली टीम है वह फास्टर से डरते हैं ठीक है सेवन डिस्ट्रिक्ट तो उमीद करते हैं कि इन्हें चांस नहीं मिलेगा एस एहमद खान एक अच्छे इस्पीनर है और कल बाल मतलब हर मैच में बॉलिंग करा रहे हैं तो इनके बॉलिंग नहीं करते हैं तो इन्हें रख हैं मस्ट है मैं बतारा हूं कि जो जो प्लेयर जरूरी है हर टीम में होने चाहिए यूशा ठीक है बैटिंग ओडर अच्छा है इनका टॉप के बल्लेबाज है इस टीम के अगर अकेला कोई बल्लेबाज है तो यह ठीक है अब एस मस्वूद के साथ समस्य आया है कि यह खेल प्री नहीं रहे किसी मतलब आप तक में एका मैस में खिलाए गया है एक यह दो मैच में तो यह जरूरी नहीं है किपिंग सेक्सर्ण में फिक्स हो गया है सुल्तान उसके अलावा कि कुछ हो नहीं है तो देखो अगर आप को स्कृन शॉट लेना है इस टीम के मस्ट है तो आप स्क्रिंशॉट ले लो यह मतलब केतने होगे छे यह च्छे के छे आपकी टीम में होने चाहिए अब चलो आजाओ सेवन डिस्ट्रिक्ट तो सेवन डिस्ट्रिक्ट में देखो एम काशिप को रहने दो चिक है अगर इनकी पहले बैटिंग आएगी तो उसके बारें हम लोग सोचेंगे लेकिन मस्ट हैब में नहीं है भाई डबलू सा को रख लेना बिल्कुल फॉर्म में चल रहे हैं और बैट्समें 30-40 रंग दे रहे हैं मतलब 50 पॉइंट बहुत हो गए बॉलर ज्यादा पॉइंट दे रहे हैं तो देखो इसके और में दो प्लेयर हैं दोनों को फेक्सी कर लो ठीक है मुहमद सगीर खान ठीक है परियां बॉलिंग करता है और दोनों फास्टर है तो फास्टर करना पड़ेगा इस्पीनर होना चाहिए मतलब खतरनाक तभी रखेंगा अवाइस एहमद सेलेक्सिंट परसंटेज सिर्फ 9 परसंट बहुत अच्छे बॉलर हैं उमीद रख सकते हैं इससे आप ठीक है लेकिन ग्रैन लीग में लेकर चलना तो देखो दोनों टीम के आपको बेस्ट प्लेयर बता दिये कितने दस ठीक है यह दस को आप लेकर चलो कि स्क्रिंशॉट लेकर रख लो यह दस प्लेयर कोशिस करना कि आपकी टीम में हो इसमें से अगर आपको किसी को हटाना हो तो जो चार और दिख रहे हैं इन्हें मत छूना ठीक है आप चाहे तो बैट स्क्रिंग से डावलू सा को आप कम कर सकते हो ठीक है और किसी को आप नहीं कम करना है अब देखा जाए तो इस तरह की टीम दिख रही है यह आठ प्लेयर होने चाहिए बिल्कुल टीम में ठीक है अब रही बात जो लास्ट के दो प्लेयर बच गए है ठीक है तो उसके लिए आप सिध्धा चले आओ और अंडर सेक्शन में यहां पर आप चाहे तो एच एहमद खान को ले लो ठीक है और यह तो बॉलिंग सेक्शन में आ जाओ मसी उर्रह्मान को लेलना जैड नसीर को भी ले सकते हो अच्छे बॉलर है और एच अलमास या तो अवैश महमुद है तो हुआ है तो फिलाल अगर आप कैप्टन वी सी की सोचो जो इस मौलीक के लिए होते हैं इस मौलीक के लिए वाई मिरफान से आच्छा केप्टन कोई सकता ठीक है और बॉलिंग सेक्शन में आजाओ तो तो सेफ अगर जाना चाहते हो तो इसी के साथ जा उजयर्मान के साथ यह सेफ कैप्टन बीची का अप्शन है यह दोनों मुहमद इर्फान और उजयर्मान और आपको फैनल टीम चाहिए तो वर्ट्सप चैनल जोईन करो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में कॉमेंट बॉक्स मिल जाएगा जोईन कर लेना ठीक है अभी के लिए बाई